BJP की तेज तर्रार नेता और Modi सरकार में कपड़ा मंत्री के साथ साथ महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भी संभाल रही Smriti Irani के बारे में कौन नहीं जानता। बात जब Congress के दिग्गज नेता Rahul Gandhi के खिलाफ मोर्चा संभालने की होती है तो BJP की ओर से Smriti Irani को ही मैदान में उतारा जाता है, क्योंकि उन्होंने अमेठी में Rahul Gandhi को बुरी तरह से हराया था। यही वजह है कि कांग्रेसी भी Smriti Irani से बुरी तरह से चिढ़ते हैं। Congress के खिलाफ बेहद आक्रामक रहने वाली Smriti Irani का मंगलवार को एक अलग ही रूप देखने को मिला, जब उन्होंने भरी सभा में खुद को Moti Mantri कह दिया। दरअसल मंगलवार को राजधानी दिल्ली में लड़कियों के लिए skilling and non traditional livelihood नाम का एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें केंद्रीय मंत्री Smriti Irani भी शामिल हुई थी। इसी कार्यक्रम के दौरान एक ऐसा मौका आया जब Bihar के मसौड़ी गांव की रहने वाली एक लड़की गुलाब शाह परवीन अपनी आप बीती सुनाते सुनाते मंच पर ही भावुक हो गई, क्योंकि परवीन जब पंद्रह साल की थी तो उसके दादा दादी ने उसकी शादी जबरदस्ती एक पचपन साल के बुजुर्ग से करा दी थी, जो पहले से ही शादीशुदा था और उसके आठ दस बच्चे भी थे।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम गुलाबशाह परवीन है। मैं Bihar के मसौ Bihar के एक छोटे से गांव मसौड़ी की रहने वाली हूँ। जब मैं पंद्रह साल की थी तो मेरे दादा दादी ने मेरी शादी ज़बरदस्ती एक पचपन साल के आदमी से करा दिया, जिसके पहले ही शादियां हो चुकी थी और आठ दस बच्चे भी थे। शादी के अगले ही दिन मेरे ससुराल वालों ने मुझे तरह तरह की बातें बोलने लगे, गालियाँ देने लगे, आ, मतलब अनेक प्रकार के टॉर्चर करने लगे। जब ये सारी बात मैंने अपने फैमिली को बताया तो उन्होंने कहा कि अब तुम्हारी शादी हो गई है, हम तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकते हैं, अब तुमको वहीं रहना है। जब चीज़ें हद से ज़्यादा मतलब बर्दाश्त के लायक नहीं रही तो मैंने अपने ससुराल से निकल गई और एक सेंट्रल होम में जा पहुंची। वहाँ मैं अपनी जीवन की नई शुरुआत कर रही थी, मैं वहाँ पढ़ रही थी। मुझे पूरे Bihar सेंट्रल होम के लिए एक डायरेक्ट एक दिन का डायरेक्टर भी बनाया गया, और जो कि मैंने उन बच्चों के सेफ्टी और उनके भविष्य के और उनके उनके भविष्य के बारे में आ, मतलब आ, बताया। उसके बाद जब मैं अठारह साल की हो गई तो सेंट्रल होम वालों ने मुझे आ, घर वालों को बुलाकर और मुझे घर भेज दिया।
रोते हुए अपनी आप बीती बता रही इस लड़की की बातों को सुनकर पूरे हॉल में सन्नाटा छा गया। यहां तक कि पीड़ित लड़की परवीन की आंखों में भी आंसू आ गए, जिसके बाद खुद Smriti Irani ने परवीन को किसी तरह से संभाला।
जो कि अभी हम पांच बच्चियां एक शॉप शक्ति का निर्माण किए हैं, जो कि उस शॉप की मैं मैनेजर पोस्ट पर हूँ और मैं वहाँ की मैं सारा चीज़ मैनेजमेंट करती हूँ। मैं आ, मतलब डिस्पैच मैनेजमेंट करती हूँ, स्टोर मैनेजमेंट करती हूँ और फिर स्टॉक मैनेजमेंट करती हूँ।
मॉन्जिनीज मैनेज करती हो?
हाँ।
मॉन्जिनीज मैनेज करती हो और Moti Mantri के लिए केक नहीं लाई हो?
अगर कभी मुझे मौका मिले तो मैं लेकर आऊँगी।
गुलाबशाह परवीन की दर्द भरी दास्तां सुनकर हर कोई भावुक नजर आया, यहां तक कि परवीन की आंखों में भी आंसू आ गए। तो इसी बीच परवीन के चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए Smriti Irani खुद का मजाक उड़ाने से भी पीछे नहीं रही और परवीन से कह दिया, तुम मोंगनीज मैनेज करती हो और अपनी Moti Mantri के लिए केक नहीं लाई। इस पर सब हंसने लगे। तब परवीन ने कहा कि अगर कभी मुझे मौका मिले तो मैं लेकर आऊंगी।
मतलब डिस्पैच मैनेजमेंट करती हूँ, स्टोर मैनेजमेंट करती हूँ और फिर स्टॉक मैनेजमेंट करती हूँ।
मॉन्जिनीज मैनेज करती हो?
हाँ।
मॉन्जिनीज मैनेज करती हो और Moti Mantri के लिए केक नहीं लाई हो?
अगर कभी मुझे मौका मिले तो मैं लेकर आऊँगी।
ससुराल से भागकर Central Hall पहुंची गुलाबशाह परवीन की जिंदगी पूरी तरह से बदल गई और उनका नाम भी बदल गया। आज परवीन को लोग Dhara Shandilya के नाम से जानते हैं। इतना ही नहीं, Dhara Shandilya ने Central Hall में पढ़ाई की, कंप्यूटर कोर्स किए, ड्राइविंग की, अकाउंटिंग सीखा और एक शॉप भी बनाया है जिसकी वो मैनेजर है। Dhara Shandilya के संघर्षों की कहानी सुनकर Smriti Irani ने खुद लोगों से उनके लिए तालियां बजवाई। ईरानी ने कहा, तुम जिन परिस्थितियों से गुजरकर इस जगह पहुंची हो, मैं चाहती हूं मुझे ऐसी कोई लड़की ना मिले। Smriti Irani ने Dhara Shandilya से वादा भी किया कि देश में सात हजार चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन में सोलह सत्रह साल की लड़कियों और लड़कों के लिए अलग से स्किल सेट की व्यवस्था कराएंगे, जिससे उन्हें खुद के कारोबार और जॉब के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। बहरहाल Bihar की गुलाबशाह परवीन नाम की इस लड़की ने पंद्रह साल की उम्र में जो झेला है और फिर उन हालातों से लड़कर आज इस मुकाम पर पहुंची हैं, इस पर आपका क्या कहना है? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही Dhara Shandilya ने इस दौरान और क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम गुलाबशाह परवीन है। मैं Bihar के मसौ Bihar के एक छोटे से गांव मसौड़ी की रहने वाली हूँ। जब मैं पंद्रह साल की थी तो मेरे दादा दादी ने मेरी शादी ज़बरदस्ती एक पचपन साल के
हाँ,
आदमी से करा दिया, जिसके पहले ही शादियां हो चुकी थी और आठ दस बच्चे भी थे। शादी के अगले ही दिन मेरे ससुराल वालों ने मुझे तरह तरह की बातें बोलने लगे, गालियां देने लगे, आ, मतलब अनेक प्रकार के टॉर्चर करने लगे। जब ये सारी बात मैंने अपने फैमिली को बताया तो उन्होंने कहा कि अब तुम्हारी शादी हो गई है, हम तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकते हैं, अब तुमको वहीं रहना है। जब चीज़ें हद से ज़्यादा मतलब बर्दाश्त के लायक नहीं रही तो मैंने अपने ससुराल से निकल गई और एक सेंट्रल होम में जा पहुँची। वहाँ मैं अपने जीवन की नई शुरुआत कर रही थी, मैं वहाँ पढ़ रही थी। मुझे पूरे Bihar सेंट्रल होम के लिए एक डायरेक्ट एक दिन का डायरेक्टर भी बनाया गया, जो कि मैंने उन बच्चों के सेफ्टी और उनके भविष्य के और उनके उनके भविष्य के बारे में आ, मतलब आ, बताया। उसके बाद जब मैं अठारह साल की हो गई तो सेंट्रल होम वालों ने मुझे घर वालों को बुलाकर और मुझे घर भेज दिया। और जब मैं घर गई तो चीज़ें इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी, मेरे परिवार वाले खुद मुझे तरह तरह की बातें बोलने लगे, बोले इतने साल कहाँ थी, किसके साथ रही, क्या हुआ, गालियाँ देने लगे, मारने लगे। जब मुझे कुछ समझ में नहीं आया तो मैंने रश्मि मैम जो कि यूनिसेफ से हैं और शानी दीदी को इन्फॉर्म किया। उन्होंने मुझे हेलो स्माइल एल एल पी के बारे में बताया और फिर मैंने नेहा दी से बात की जो वो है, और वो उनको मैंने घर पे बुलाया और फिर मैं उनके साथ गई। वहाँ जाने के बाद मुझे पता चला कि दुनिया क्या है। मुझे एक नया दुनिया देखने को मिला मैं और मुझे एक नया नाम मिला जो कि लोग मुझे अभी Dhara Shandilya के नाम से जानते हैं। मैंने वहाँ पढ़ाई की, कंप्यूटर कोर्स किए, ड्राइविंग सीखा, अकाउंटिंग सीखा और फिर और हमारे ऑर्गेनाइजेशन में अभी अट्ठाईस बच्चियां हैं जो कि अलग अलग पोजीशन पर है। हमारे मैम का एक मॉन्जनीस फैक्ट्री है और सोयाबीन फैक्ट्री है। तो कुछ बच्चियां मॉन्जनीस फैक्ट्री में काम करती है और कुछ बच्चियां सोयाबीन में फैक्ट्री में काम करती है। और मैं मेरे जैसे बच्ची जो कि अभी हम पांच बच्चियां एक शॉप शक्ति का निर्माण किए हैं, जो कि उस शॉप की मैं मैनेजर पोस्ट पर हूँ और मैं वहाँ की मैं सारे चीज़ मैनेजमेंट करती हूँ। मैं आ, मतलब डिस्पैच मैनेजमेंट करती हूँ, स्टोर मैनेजमेंट करती हूँ और फिर स्टॉक मैनेजमेंट करती हूँ।
मॉन्जिनीज मैनेज करती हो?
हाँ।
मॉन्जिनीज मैनेज करती हो और Moti Mantri के लिए केक नहीं लाई हो।
अगर कभी मुझे मौका मिले तो मैं लेकर आऊँगी। और बस मैं यह कहना चाहती हूँ कि मुझे प्रॉब्लम मिला और अगर मुझे होम से घर नहीं भेजा जाता और मैं ये सब प्रॉब्लम्स नहीं देखती तो मैं मुझे लगता है कि मैं यहाँ इस जगह नहीं पहुँच पाती। तो।
हम सब खड़े होकर बहुत बहुत जबरदस्त तालियां बजा दे गुलाब शाह की।